नुश्कार जी कैसे हो कहां से आयो आप यह बताऊ है तो अभी क्या परक लगा आपको तीन-चार दिन हो गया है दिखो आपका जो केस था ना यह स्लीब डिस्क का था स्लीब डिस्क डिस्क निकल कर बहार आगे थी तो वह एक कनाल को टूँच हो रही थी ठीक है अब जैसे जैसे यह ठीक होगा पहलेगी महाँ से हटेगी मैट होगी तो आप बिल्कुल ठीक हो जाओं कब से इस परिशानी क परिशानी के बाद बाद पता है क्या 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 प्राब्लम आई आपको साइटिका भी हो गया साटिका पेन यह तक नीचे तक तक आना अब कि थाई लोग हो गई अगर आप काफी टाइम पहले से कोई ट्रीटमेंट लेते तो इसनी नौवत नहीं आती है और अभी भी टाइम से आयो है मैं दे तो ऐसे केसिस देखे हैं जो कि भाई उनका पूरी बाडी ही जाम हो गई है अभी आप हमारे ट्रीटमेंट से खु अभी अगरा तक्रीटमेंट अगरा वो आये हैं अजी आजी बस आये हैं बहुत रिलेक्स बलेगा उनको तो एक बाद ना आपको बता देता हूं आपकी रिपोर्ट में ने लेखी थी तो एल फॉर एल फाइफ और एस वन ठीक है जब यहां से कोई में नस्व रॉप हो जाते हैं जैसे कि यह डिस्क बाहर निकलिया इसमें इस नस्व को दबा लिया है इसके बिज़से यहां पर यह पेहराने लग लगा है यह होता है वेट उखाने के काई करने कारण हो जाता है या घर्थ पोस्चर से उखने बैठने से से भी हो जाता है हमारे कपड़े पहनने के से भी हो जाता है जैसे कि अज़ यह खोले इस अयon ठिके उसमें दिहो जाता है तो अभी तक आपको क्या रिट हो गया खट fram तो आपको आपको और पोड पयर ऑल दाब अब नहींद जाता है ठीके जिदन बाद आपका बहुत अ स्टूर तब तयुक्स की हो जाओगे सब्सक्राइब को गहाओगे फिल्ज है काफि की ऑफ पास दी तो आप तो तोर्सक एक्सेडों मां इस साइट मेंधिए तो इसकी एक्सेसाइज बस यह तरफ नहीं जुनी के आँ वोड़ीर नहीं कर दो टेकर जो बोगी नहानगा